हेलो सेंट्स यह हमने इडेंटिटीज सॉल करनी है फिर्स्ट इडेंटिटी जो है इन इडेंटिटीज को पहले हम सिंप्लिफाइ करके देखेंगे फिर इसके बाद जो हम इनके रिजल्ट को कॉस्चन्स में यूज करेंगे पहली इडेंटिटी है हमारे पास x plus y whole square x square plus 2 x y plus y स्कुर्ण इस इडेंटिटी को सिंप्लिफाइ करेंगे तो हम सबसे पहले क्या दे रखा एक्स प्लस y whole square इसको हमारे लिखने का तरिका है x plus y square is equal to x plus y multiply x plus y x plus y को सबसे पहले हम x से multiply करेंगे उसके बाद x plus y को दुबारा से y से multiply करेंगे इन दोनों को पहले एक बार x से और फिर एक बार square x से उसके बाद y को पहले x से फिर plus का sign y को y के साथ और इसके बाद जो है simplify करने के बाद हमने x plus y whole square का formula लिख लिए x square plus 2xy plus y square यह identity हमने हाँ पर drive करके देखी है और second identity है x minus y whole square उसी तरह से similarly हमें इसी को expand करेंगे और expand करने के बाद जो है इसका result no down कर लेंगे इसी तरह से third identity है x plus y multiply x minus y is equal to x square minus y square जो second factor है पहले उसको हम x से multiply करेंगे फिर बीच में plus का sign है फिर इसको हम y से multiply करके लिखेंगे open करने के बाद इनको multiply करके लिख दिया जो value same है देखो यह value x y है लेकिन minus के sign के साथ है यह value y x है लेकिन plus के sign के साथ है यह अपस में split हो जाएंगी और मेरे पास क्या जागा x square minus y square और इन ही identities का हम use करेंगे इन questions के अंदर पहला questions है हमारा 2a plus 3b whole square देखें बीच में plus का sign है तो identity first इसमें apply हो जाएगी x plus y की मैंने समसे पहले identity first को write down करना है x plus y square is equal to x square plus 2xy plus y square और अगर मैं इन दोनों को comparison करके देखूँ तो x की value जो है 2a निकल रही है यहां से और y की value जो है 3b निकल रही है तो मैं put कर दूँँगा put x is equal to 2a and y is equal to 3b और simplify कर दूँँगा इसको simplify करने के बाद जो है अब नार जल्ट write down कर लूँगा इसी तरह से देखिए अगला question है 4t minus 3 4t minus 3 अब देखें बीच में minus का sign है जो मेरे पास identity है एक तो है x plus y की और एक है x minus y की तो यह x minus y की identity की तरह यूज हो जाएगा तो सबसे पहले मैं x minus y whole square की identity लिखूँगा x square minus 2xy plus y square और इन दोनों का जब मैं अपस में comparison करके देखूँगा तो x की value 4t के बराबर है और y की value 3 के बराबर है इसको evaluate कर लिया मैंने value सबसे पहले respective place पर put करके उसको simplify करूँगा और मेरा result आजाएगा इसी तरह से अगला question है z minus 5 by 2 multiply z plus 5 by 2 अगर मैं इसको द्यान से observe करूँ तो यह मेरी third identity के equal बन रही है x plus y multiply x minus y देखिए दोनों नंबर सेम है लेकिन एक में plus का sign है एक में minus का sign है देखिए उसी तरह से identity है दोनों नंबर सेम है z minus 5 by 2 और z plus 5 by 2 दोन देखिए z और 5 by 2 5 by 2 के बीच के identity है लेकिन एक में minus का sign है एक में plus का sign है तो इसे में वह identity use हो जाएगी पूट कर देंगे x is equal to z and y is equal to 5 by 2 और x minus y x plus y की जगा पूट करने के बाद मेरा result बनेगा x square minus y square और यह value substitute करने के बाद सिंप्लिफाइ कर दूँगा मेरा solution आ जाएगा आज पहले आप इनके derivation को अच्छे से समझेगा इनकी practice करिएगा कल और इनकी application को apply करना सिखेंगे